श्री महालक्ष्मी नमः। स्वागत है आप सभी का मेरे H S Bhardwaj YouTube channel पर। आज मैं आपको बहुत ही अच्छा उपाय बता रहा हूँ। दीपावली की रात में आपको यह उपाय करना है। यह उपाय इतना प्रभावशाली है कि एक साल के अंदर आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी। माता लक्ष्मी प्रसन्न होकर के आपका घर खुशियों से भर देंगी। दीपावली की जो रात होती है, यह अमावस की रात होती है। यह त्यौहार बहुत बड़ा त्यौहार होता है, लेकिन इस त्यौहार पर टोने टोटके भी बहुत ज़्यादा होते हैं। किए कराए का प्रभाव भी बहुत ज़्यादा होता है। दीपावली के दिन हम माता लक्ष्मी और भगवान गणेश जी की आराधना करते हैं। माता लक्ष्मी प्रसन्न होकर के अपने साधकों की मनोकामना पूरी करती हैं। भरपूर धन आता है, संतान सुख मिलता है, घर में खुशहाली आती है। लेकिन इस दिन आपको विशेष रूप से ध्यान रखना चाहिए। आपको विशेष रूप से ध्यान रखना चाहिए कि बाहर कम निकलना चाहिए, क्योंकि किए कराए का प्रभाव भी बहुत ज़्यादा है, लोग चौराहे पर चीज़ें डाल देते हैं। अगर आपको इसी प्रकार की कोई परेशानी है, धन की परेशानी है, संतान की परेशानी है, शरीर में किसी भी प्रकार की कोई परेशानी है, तो दीपावली की रात को आपको यह साधारण सा उपाय करना है। यह उपाय बहुत ही चमत्कारी है। इस उपाय को करने से आपको विशेष लाभ मिलेगा। दीपावली के दिन आप सुबह पितरों की पूजा करें। पितरों की पूजा का विशेष महत्व है, क्योंकि अमावस है। पितरों के नाम से तर्पण करें, पितरों के नाम से दान करें, साथ ही वस्त्र दान भी कर सकते हैं। उसके बाद में इस दिन गौ माता की पूजा भी करें। गौ माता की पूजा का विशेष महत्व है। सवा मीटर कपड़ा गौ माता को उड़ा करके आए, आप मीठा गौ माता को खिलाएं। इस दिन बृहस्पतिवार की बन रहे, लेकिन सबसे मेन है अमावस की रात, दीपावली की रात, दीप उत्सव का दिन। तो पूरे घर में आप दीपक जलाएं, माता लक्ष्मी का स्वागत करें। रात को ये उपाय करें जो मैं आपको बताने वाला हूं। यह उपाय उसके लिए करना है। मानो आपके शरीर में कोई रोग है, कोई परेशानी है, किए कराए का प्रभाव है, या संतान प्राप्ति नहीं हो पा रही है, पुत्र प्राप्ति नहीं हो पा रही है, धन प्राप्ति में परेशानी आ रही है, तो ये उसके ऊपर सात बार उसार करके आपको चौराहे पर रखना है। कैसे रखना है वो ध्यान से सुनो। एक पीपल का पत्ता लेना है, उस पर ह्रीम लिखना है, ह्रीम, आपको ह्रीम लिखना है, और उसके ऊपर आपको एक लड्डू रखना है बूंदी का, और एक लड्डू बना के रखना आपको गाय के गोबर का राख का, यानी गाय का गोबर जलाएं, उसकी राख बनाएं, उसमें और कुछ चीजें मिक्स कर दें और उसका लड्डू बना लें। ये भी उस पत्ते पर रख दें। छोटे छोटे से लड्डू बनाने हैं आपको। और मेन दरवाजे पर भी इस दिन स्वास्थ्य चिन्ह जरूर बनाएं, क्योंकि माता लक्ष्मी का आगमन होता है। और इस दिन पीपल वृक्ष के नीचे भी आपको उपाय करना। तो ये लड्डू बनाएं, उस जो बूंदी का लड्डू है उसमें सात लौंग लगा दें और उस पर बिंदी लगाएं लाल और काली, यानी काजल की और रोली की, और उस बंदे के ऊपर सात बार उसार करके चौराहे पर रख दें। उसके बाद पीपल वृक्ष के नीचे दीपक जलाएं और वहां पर सात परिक्रमा करें और आपको धागा भी लपेटना है पीपल वृक्ष से। अगर आप इस प्रकार से यह उपाय करते हैं तो आपकी मनोकामना जरूर पूरी होगी।
आपको ये ध्यान रखना है, जब आप पीपल वृक्ष की परिक्रमा कर रहे हो, ये गर्भवती महिला ना करें, उनका हाथ लगवा करके उनके हस्बैंड कर सकते हैं। तो आप जब परिक्रमा लगाएं तो मीठा वहां पर चढ़ा दें और कच्चा धागा आप लपेट दें। शिवलिंग पर भी आपको थोड़े से चावल पीपल के पत्ते पर या बड़ के पत्ते पर रख करके आपको चढ़ा देने हैं और थोड़े से चावल आपको भगवान के सामने भी चढ़ा देने हैं। तो ये उपाय आपको करना है, ये उपाय बहुत ही चमत्कारी है। इस उपाय के करने से आपको विशेष लाभ मिलेगा और आपकी मनोकामना पूरी होगी। वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।